जय माता रानी दोस्तों, मैं नीता अपने चैनल Neeta Vikram में आपका स्वागत अभिनंदन करती हूँ। हमेशा की तरह आप सभी के ईश, गुरुदेव, भगवान, माता पिता सबको कोटि कोटि चरण स्पर्श वंदना और मेरे सभी देखने वाले व्यूअर्स को बहुत सारा प्यार। जिस तरह आप मुझे प्यार देते हैं, मेरे सभी वीडियोस देखते हैं और कमेंट करते हैं, अपना कीमती समय आप जैसे मुझे दे रहे हैं वैसे ही देते रहिए, अपना प्यार बनाए रखिए। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं उत्पन्ना एकादशी के विषय में। उत्पन्ना एकादशी से जिन लोगों को भी अभी एकादशी का व्रत प्रारंभ करना था वो इस व्रत को प्रारंभ कर सकते हैं, क्योंकि इस समय पे गुरु तारा, शुक्र तारा दोनों उदित हैं और उत्पन्ना एकादशी जो मार्गशीर्ष माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी होती है, इसी से ही एकादशी का व्रत करने को सबसे शुभ माना गया है। दोस्तों मार्गशीर्ष का महीना, माघ का महीना और बैसाख का महीना, ये तीनों महीने व्रत इत्यादि शुरू करने के लिए सबसे शुभ माह होते हैं। तो जिन लोगों को भी अभी तक एकादशी प्रारंभ करनी थी वो झटपट इस व्रत को शुरू करने की तैयारी कर लीजिए। व्रत के सभी ज़रूरी नियम आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगी व्रत रखने पे, और उत्पन्ना एकादशी की रोचक कहानी भी हम इस वीडियो में सुनेंगे। और व्रत को रखने में आप जो जो गलतियां करते हैं उसके कारण आपके व्रत के आ, फल में क्या असर पड़ता है ये भी मैं आपको बताने वाली हूँ। तो दोस्तों अगर आप ekadashi vrat करने का सोच रहे हैं तो इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिए इसी तरह के पूजा पाठ के सभी वीडियोस देखने के लिए और धार्मिक रोचक जानकारी, एस्ट्रोलॉजिकल रेमेडीज सभी पता करने के लिए मेरे वीडियोज़ देखते रहिए, मेरे साथ बने रहिए। तो दोस्तों वीडियो शुरू करें उससे पहले चैनल सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए, बाजू में घंटी या बेल के आइकन को प्रेस करिए। निःशुल्क है, फ्री है, इससे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलेंगे। और अपना कमेंट करिए, प्यार मेरे साथ बना के रखिए। दोस्तों जहाँ कनेक्शन होता है वहाँ एक अपनापन अपनापन सा फील होता है और मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रही हूँ और आपको वो चीज़ अच्छी लग रही है। तो दोस्तों उत्पन्ना एकादशी आने वाली है 22 नवंबर 2019 की तारीख को। एकादशी के व्रत के बारे में मैं पहले भी बहुत सारे वीडियोस बना चुकी हूँ। एकादशी का व्रत तीन दिवसीय व्रत होता है, दशमी, एकादशी और द्वादशी। दशमी के दिन जो नियम है उसके अनुसार एक समय सात्विक भोजन करा जाता है। मैं आपको नियम और विस्तार से बता दूंगी। एकादशी के दिन हो सके तो आप कुछ भी ना खाएं, जल पीकर व्रत रखें या निर्जला व्रत रखें या फल फूल खाएं, और द्वादशी के दिन पारण करा जाता है। तो दोस्तों दशमी के दिन यानी 21 नवंबर से ही ये व्रत प्रारंभ हो जाएगा।
सुनते हैं दोस्तों उत्पन्ना एकादशी के विषय में, उत्पन्ना एकादशी की शुरुआत कैसे हुई। एक समय की बात है, सूत जी, आपने सुना होगा, सूत जी एक बहुत ही प्रसिद्ध महर्षि हैं जिन्होंने हमारे जीवन को कल्याणकारी बनाने के लिए कई कथाएं हमें बताई हैं। उन्होंने सभी ऋषियों को इस व्रत का वृत्तांत बताते हुए कहा कि इसकी उत्पत्ति प्राचीन काल में हुई थी, जब भगवान श्री कृष्ण के परम भक्त युधिष्ठिर ने इस व्रत के बारे में उनसे पूछा था। एकादशी का व्रत की विधि क्या है, उसका फल क्या होता है, उपवास के दिन क्या-क्या किया जाता है, ये सभी बातें श्री कृष्ण भगवान ने युधिष्ठिर से बताई हैं। उन्होंने बताया, हेमंत ऋतु के मार्गशीर्ष माह में कृष्ण पक्ष की एकादशी से इस व्रत को प्रारंभ किया जाता है। दशमी के समय सायकाल, दोस्तों सायकाल यानी सूर्य अस्त से एक घंटे के भीतर आप भोजन कर लें, संभव हो तो कर लें, जितने जब तारे उदित होते हैं उस समय पे भोजन करना चाहिए। उसके बाद दातून कर लें, जिससे आपके मुंह में कहीं पे भी अन्न का एक भी दाना ना रहे। अन्न रहने से आपका व्रत नष्ट हो जाता है। रात्रि में भोजन नहीं करना चाहिए दशमी के दिन भी, और अधिक बातें नहीं करनी चाहिए। दशमी के दिन आप जो भी भोजन करें वो सात्विक भोजन हो, उसमें प्याज, लहसुन, तेल ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए जो सात्विक ना हो। उसके बाद एकादशी तिथि के दिन सुबह के समय जल्दी उठना चाहिए। चार बजे प्रातः काल के समय उठकर सबसे पहले व्रत का संकल्प ध्यान करना चाहिए। भगवान का ध्यान करने से ब्रह्म मुहूर्त में आपका दिन बहुत ही शुभ हो जाता है। उसके बाद अपने नित्य क्रियाकलापों से आप फ्री हो जाएं, पानी से स्नान करें और अपने व्रत को शुरू करें। दोस्तों व्रत के दिन पर आपको किसी भी तरह के बुरे इंसान से वार्तालाप, बातचीत नहीं करनी चाहिए। जिस दिन पर आप पुण्य की इच्छा रख रहे हैं उस दिन अपने आप को जो भी चीज़ आपको नेगेटिव लगती है उनसे दूर रखें। चोर, पाखंडी, जो दूसरों की स्त्रियों पर नज़र रखते हैं, निंदा करने वाले, झूठ बोलने वाले, इस तरह की बातें करने वाले लोगों से दूर रखना चाहिए। तो दोस्तों इस तरह की बातें करने वाले लोगों से दूर रहना चाहिए ना, आपको तो ये कर्म भूल के भी नहीं करना चाहिए। ये सभी कर्म आपके व्रत के फल का नाश कर देते हैं। और एकादशी का व्रत महापुण्यदायी व्रत होता है। इस व्रत के नियमों को ज़रूर मानना चाहिए। स्नान करने के पश्चात गंध, धूप, दीप, पुष्प आदि से भगवान का पूजन करना चाहिए। श्री हरि विष्णु की पूजा करते हैं, श्री कृष्ण भगवान की पूजा करते हैं, तुलसी जी की पूजा करते हैं। तुलसी जी को तोड़ते नहीं हैं और कई लोग इस दिन तुलसी जी में जल भी नहीं देते हैं, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आ, बाकी मैं खैर जल दूर से देने को कोई बुरा नहीं मानती हूँ।
तो इस तरह से आपको पूजन करना चाहिए। साथ ही साथ दिन भर व्रत उपवास करके ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें। विष्णु सहस्त्र नाम हो सके तो पढ़ें, या नहीं हो सकता तो कम से कम सुन लें। भगवान का पूजन अर्चन भक्ति भाव के साथ करें। रात्रि जागरण, रात्रि जागरण करके आप क्या कर सकते हैं, मंत्र जाप कर सकते हैं। यदि आपके पास एक से ज़्यादा लोग हैं तो आप भजन कीर्तन भी कर सकते हैं। साथ ही साथ अपने द्वारा किए गए, जाने अनजाने में किए गए सभी पापों का क्षमा आपको ज़रूर मांगनी चाहिए। हम हमेशा भगवान से अच्छी अच्छी चीज़ें मांगते रहते हैं, कभी अपने द्वारा की हुई गलतियों के लिए पश्चाताप नहीं करते, क्षमा नहीं मांगते। अच्छा दिन है, व्रत रख रहे हैं, अगर साफ मन से अगर भगवान से क्षमा मांगेंगे तो हो सकता है कुछ परसेंट आपके जो पाप हैं उनसे आपको मुक्ति मिल जाए। दोस्तों, इस दिन यदि व्यतिपात योग होता है तो दान देने का फल लाख गुना होता है। एकादशी के व्रत में अन्न का दान अवश्य करना चाहिए। ये दान आप किसी ज़रूरतमंद इंसान को कर सकते हैं, पंडित को कर सकते हैं, किसी को भी कर सकते हैं। और यदि आपके बच्चे बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हैं, उन्हें बहुत गुस्सा आता है, तो उनके हाथ से चावल का दान अवश्य करवा दें। खुद भी करें, बहुत अच्छी बात है। शाम के समय दीप दान करना चाहिए, तुलसी के आगे दीपक लगाना चाहिए, अपने घर के बाहर दिए लगाने चाहिए। दोस्तों, दान का बहुत ही विशेष महत्व होता है। यज्ञ करने से हमें जो फल मिलता है उससे कई गुना फल हमें तपस्वियों की सेवा करने से, ब्राह्मण ब्राह्मणी को भोजन कराने से मिलता है। कन्यादान से उससे अधिक फल मिलता है और विद्यादान से उससे भी अधिक फल मिलता है। पर दोस्तों, अन्न दान से सबसे ज़्यादा फल मिलता है। इस दान के पुण्य से देवता और आपके पितर तर जाते हैं और ekadashi vrat करने से आपको इन सभी दानों से सबसे ज़्यादा पुण्य मिलता है। तो जो लोग भी अभी तक ekadashi vrat करें या नहीं करें, सोच रहे हैं अपने जीवन में पुण्यों का संचय करने के लिए, अच्छे कर्मों का संचय करने के लिए ekadashi vrat ज़रूर शुरू करिए और उत्पन्ना एकादशी से अगर कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। वैसे भी दोस्तों, जब भी ekadashi vrat का ख्याल आ जाए, अगर उत्पन्ना एकादशी निकल गई है तो भी आप व्रत अवश्य शुरू करें। रात्रि के समय दोस्तों, कई लोग एकादशी में निर्जल उपवास रखते हैं, जिसे सबसे अच्छा बताया गया है। कई लोग फल आहार खाकर इस उपवास को रखते हैं। रात्रि में यदि आप एक समय आहार ले रहे हैं तो आपके उपवास का जो फल है वो थोड़ा कम हो जाता है, पर फल आपको अवश्य मिलता है। तो दोस्तों, जिस प्रकार श्री कृष्ण भगवान ने युधिष्ठिर को उत्पन्ना एकादशी की व्रत की कथा सुनाकर अनंत गुना फल की प्राप्ति कराई थी, वैसे ही आज मैं आपको उत्पन्ना एकादशी की व्रत की कथा सुना रही हूँ। दोस्तों, इस व्रत की कथा सुन के भक्ति भाव से व्रत करने के पश्चात द्वादशी की तिथि में आपको पारण करना है। पारण करने का समय मैं आपको कमेंट सेक्शन में लिख के दे दूंगी। अब हम शुरू करते हैं उत्पन्ना एकादशी की कथा। जय बोलिए उत्पन्ना माता की जय, एकादशी माता की जय। सतयुग में एक मुर नामक राक्षस दैत्य था। वह बहुत ही बलवान था, भयानक था। उस प्रचंड दैत्य ने इंद्र, आदित्य, वसु, वायु, अग्नि सभी देवताओं को पराजित करके भगा दिया था। तब इंद्र सहित सभी देवता भगवान शिव के पास पहुंचे, उन्हें सभी वृत्तांत बताया और भगवान शिव ने से कहा, मुर दैत्य से भयभीत होकर हम सभी देवता मृत्युलोक में विचरण कर रहे हैं। तब भगवान शिव ने देवताओं को आशान्वित करते हुए कहा, तीनों लोकों के स्वामी, भक्तों के दुखों को दूर करने वाले भगवान विष्णु की शरण में आप सब जाइए, वे तुम्हारे दुखों को अवश्य ही दूर कर देंगे। शिवजी से ऐसे वचन सुनकर सभी देवता क्षीर सागर पहुंचे। वहां भगवान को शयन करते देखा, हाथ जोड़कर उनकी स्तुति करी। हे देवताओं द्वारा स्तुति करने योग्य प्रभु, आपको बारंबार नमस्कार है। देवताओं की रक्षा करने वाले मधुसूदन, आपको नमस्कार है। आप हमारी रक्षा करें। दैत्यों से भयभीत होकर हम सब आपकी शरण में आए हैं। आप इस संसार के कर्ता, माता पिता, उत्पत्ति और पालन करता और संहार करने वाले हैं। सबको शांति प्रदान करने वाले हैं। आकाश और पाताल भी आप ही हैं। सबके पितामह ब्रह्म, सूर्य, चंद्र, अग्नि, सामग्री, होम, आहुति, तंत्र, मंत्र, जप, यजमान, यज्ञ, कर्म, कर्ता, भोक्ता भी आप ही हैं। आप सर्वव्यापक हैं। आपके सिवा तीनों लोकों में चर और अचर कुछ भी नहीं है। हे भगवान, दैत्यों ने हमको जीतकर स्वर्ग पर अधिकार कर लिया है। अब हम सभी देवता इधर उधर भागे भागे फिर रहे हैं। आप उन दैत्यों से हमारी रक्षा करें। इंद्र के ऐसे वचन सुनकर भगवान विष्णु कहने लगे, हे इंद्र, ऐसा मायावी दैत्य कौन है जिसने सब देवताओं को जीत लिया है? उसका नाम क्या है? उसमें कितना बल है और किसके आश्रय में है? उसका स्थान कहाँ है? यह सब मुझे बताइए। भगवान के ऐसे वचन सुनकर इंद्र बोले, भगवान, प्राचीन समय में एक नाड़ी जंग नामक राक्षस था। उसके महापराक्रमी और लोक विख्यात मुर नामक एक पुत्र उत्पन्न हुआ। उसकी चंद्रावती नाम की नगरी है। उसी ने सब देवताओं को स्वर्ग से निकालकर वहां अपना अधिकार जमा लिया है। उसने इंद्र, अग्नि, वरुण, यम, वायु, ईश, चंद्रमा, नेतृत्व आदि सबके स्थान पर अधिकार कर लिया है। सूर्य बनकर वह स्वयं ही प्रकाश करता है, स्वयं ही मेघ बन जाता है। सबसे अजय है। हे असुर निकंदन, उस दुष्ट को मारकर देवताओं को अजय बनाइए। यह वचन सुनकर भगवान ने कहा, हे देवताओं में शीघ्र ही उसका संहार करूंगा। तुम सभी चंद्रावती नगरी में जाओ। इस प्रकार कहकर भगवान सहित सभी देवताओं ने चंद्रावती नगरी की ओर प्रस्थान किया। उस समय दैत्यमुर सेना सहित युद्ध भूमि में गरज रहा था। उसकी भयानक गर्जना सुनकर सभी देवता भय के मारे चारों दिशाओं में भागने लगे।
जब स्वयं भगवान रणभूमि में आए तो दैत्य उन पर भी अस्त्र शस्त्र आयुध लेकर दौड़े। भगवान ने उन्हें सर्प के समान अपने बाणों से बीत डाला। बहुत से दैत्य मारे गए, केवल मुर बचा रहा। वह अविचल भाव से भगवान के साथ युद्ध करता रहा। भगवान जो भी तीक्ष्ण बाण चलाते वह उस पर पुष्प की तरह सिद्ध होते थे। उसका शरीर छिन्न भिन्न हो गया, किंतु वह लगातार युद्ध करता रहा। दोनों के बीच ये मल्ल युद्ध करीब दस हजार वर्षों तक चलता रहा, किंतु मुर नहीं हारा। थककर भगवान बद्रिकाश्रम चले गए। वहां हेमवती नामक सुंदर गुफा थी। उसमें विश्राम करने के लिए भगवान उसके अंदर प्रवेश करते हैं। यह गुफा बारह योजन लंबी थी और उसका एक ही द्वार था। विष्णु भगवान वहां योग निद्रा की गोद में सो गए। मुर भी उनके पीछे पीछे आया। भगवान को सोया हुआ देखकर उन्हें मारने के लिए उद्धत हुआ। तभी भगवान के शरीर की उज्जवल कांतिमय रूप वाली देवी प्रकट हुई। देवी ने राक्षस मुर को ललकारा, युद्ध किया और तत्काल ही उसे मृत्यु के घाट पहुंचा दिया। श्री हरि जब योग निद्रा की गोद से उठे तो उन्होंने यह सब बातें जानकर उन देवी से कहा, हे देवी, आपका जन्म एकादशी के दिन हुआ है, अतः आप उत्पन्ना एकादशी के नाम से पूजित होंगी। आपके भक्त वही होंगे जो मेरे भक्त हैं। तो इस प्रकार श्री हरि विष्णु की वंदना करते हुए, श्री हरि विष्णु का नाम लेते हुए हम सभी को ekadashi vrat, उत्पन्ना एकादशी का व्रत करना चाहिए और भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए हमारे जीवन में मुर दैत्य नामक जो भी पाप, रोग, शोक, कष्ट जितने भी दैत्य हैं उनका नाश हो और हमारे जीवन में हमें भी मोक्ष की प्राप्ति हो, भगवान के आशीर्वाद की प्राप्ति हो। तो दोस्तों, इस तरह से एकादशी का महाकल्याणकारी यह व्रत है। इस व्रत को आप सभी करिए। भक्ति भाव से श्री हरि विष्णु का निरंतर स्मरण करते रहिए। ओम नमो नारायणाय नमो नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, यह दोनों मंत्र हैं, इनका निरंतर जप करिए और भगवान श्री हरि विष्णु में अपनी आस्था बनाए रखिए। आप सभी का व्रत उत्तम फलदायी हो, ऐसी कामना है मेरी। दोस्तों, बाकी इसके अलावा आप मेरे और वीडियोस भी देख सकते हैं। कब से एकादशी का व्रत शुरू करा जाए, सभी एकादशी के व्रतों की कथा मैंने अपने वीडियोस में बनाई बताई हुई है, आप वो देख सकते हैं। और आज का यह वीडियो देखने के लिए आप सबका अभिनंदन, अभिवादन, बहुत बहुत धन्यवाद। अपना प्यार इसी तरह बनाए रखिए और Neeta Vikram के परिवार से जुड़े रहिए। अगली बार फिर आपसे मिलूंगी, तब तक के लिए नमस्ते दोस्तों।